Hello friends and welcome to Competology IAS Academy. आज हम लोग एक ऐसे सेशन की तैयारी करने वाले हैं, जानकारी प्राप्त करने वाले हैं इस वीडियो में। जैसे देखा जाए तो जम्मू कश्मीर में परिवार पहचान पत्र लाने की एक योजना लाने की बात की जा रही है। इसमें देखा जाए तो ये क्या है कि इस सेशन में हम लोग इस चीज़ की चर्चा करने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ की चर्चा करने वाले हैं इस योजना के बारे में कि सबसे पहली बार देखा जाए तो इस योजना को लाने के लिए यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार पहल कर रही है। ऐसी योजना तो बाकी सब कुछ के कुछ स्टेट में भी यानी कि भारत सरकार के कुछ राज्यों में भी लागू हैं पहले से और लागू होने वाले भी हैं, वहाँ पर राज्य सरकार उसको ला रही है, ठीक है। लेकिन ऐसी योजना जो जम्मू कश्मीर में लागू किया जा रहा है वहाँ पर केंद्र सरकार पहली बार ऐसी पहल कर रही है, क्योंकि क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है तो इस हिसाब से उसकी जिम्मेदारी भी हो जाती है, ठीक है। अगर देखा जाए तो एक जम्मू कश्मीर एरिया क्या है, एक बहुत ही संवेदनशील एरिया है। जम्मू कश्मीर एरिया जो है बहुत ही संवेदनशील एरिया है, यानी कि सामरिक सुरक्षा के दृष्टि से भी देखा जाए तो यह बहुत ही संवेदनशील एरिया है, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसके बगल में पाकिस्तान जो हमारा दुश्मन देश है, ठीक है, भारत का बहुत पड़ोसी एक बहुत बड़ा ही दुश्मन एक देश है। और इस सिलसिले में देखा जाए तो वहाँ के हर एक नागरिक को यानी कि वहाँ के हर एक पात्र नागरिक को यानी कि भारत सरकार की सामाजिक जो योजनाएं होती है उसको वहाँ मुहैया कराना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है। और ये देखा गया है कि जम्मू कश्मीर के निवासियों में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको जो वहाँ की सामाजिक योजनाओं को लाभ मिलना चाहिए वह उससे वंचित है और बहुत समय से वंचित होते आ रहे हैं, और जिनको नहीं मिलना चाहिए वह अपनी राशन कार्ड को या क्या कहते हैं आधार कार्ड को वो डुप्लीकेट तरीके से उसको वहाँ पर बनाकर, ठीक है, और वहाँ की सामाजिक योजनाओं का लाभ ले रहे हैं। तो ऐसे में भारत सरकार की जिम्मेदारी हो जाती है कि जो परिवार वहाँ वंचित है सामाजिक लाभ से, जिसको मिलना चाहिए, तो उन्हें सही पहचान करें और सही पहचान करके उनको सामाजिक लाभ का मुहैया दिया जाए, कराया जाए, ताकि वो समाज के यानी कि भारत सरकार के मुख्य धारा से जुड़े रहें, उनके अंदर किसी भी प्रकार की असंतोष की भावना न पनपे, ठीक है। अगर असंतोष की भावना पनपती है तो फिर ये भी बहुत बड़ी एक समस्या हो जाती है कि इस संवेदनशील क्षेत्र में, ठीक। तो ऐसी ही योजनाओं पर यानी कि ऐसे ही समस्याओं पर चर्चा करने के लिए यहाँ पर देखा जाए तो यानी कि वहाँ के राज्यपाल, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन है, Manoj Sinha, और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, दोनों ने वहाँ राष्ट्रीय ई सुशासन सम्मेलन के दौरान एक बहुत ही बड़ा यानी कि योजना यानी कि परिवार पहचान पत्र, जम्मू कश्मीर में परिवार पहचान पत्र लाने की एक योजना बनाया गया है, ठीक है। और देखते हैं कि यह योजना कहाँ तक कारगर होती है, कहाँ तक सही होती है। अगर किसी भी योजनाओं को देखा जाए तो बन तो जाता है, लेकिन जब तक उसका क्रियान्वयन सही ढंग से नहीं होता है तो वह योजना जो है पेपर पर बनी ही रहती है, यानी कि पेपर पर उसकी खानापूर्ति होती ही रहती है। लेकिन अगर देखा जाए तो अगर वहाँ की जनता के अंदर जागरूकता होती है, ठीक है, इस योजना के प्रति, और वहाँ के जितने भी नौकरशाही हैं, ब्यूरोक्रेट हैं, उनके अंदर यानी कि पारदर्शितापूर्ण और ईमानदारी का योगदान होता है, तो ये क्या होगा, योजना काफ़ी कारगर होती है, काफ़ी कारगर सिद्ध होती है। और वहाँ के पात्र लाभार्थियों, पात्र वहाँ पर जो नागरिक होते हैं वहाँ के, ठीक है, इसके योग्य जो होते हैं और उनको ये मिलता है। तो इसी सिलसिले में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो जैसे पहला इस वीडियो में देखा जाए तो क्या क्या चर्चा होगा कि जम्मू कश्मीर एक परिवार पहचान पत्र, ठीक है, यह क्या है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक, परिवार पहचान पत्र से लाभ क्या होगा, वहाँ के निवासियों को लाभ क्या होगा, इसके विपक्ष में तर्क क्या है, ठीक है, यानी कि देखा जाए तो यहाँ विपक्ष वाले भी क्या हैं, इसके इसके बारे में काफ़ी बयानबाजियाँ किए हैं, ठीक है, कि ऐसे है यानी कि गलत है, गलत तरीके से इसको लाया जा रहा है, क्या है, कोई वहाँ के जम्मू कश्मीर के निवासियों के परिवार को कोई झांकना चाहता है, बहुत सारा ऐसे स्टेटमेंट है जिसके बारे में हम लोग इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे। हालांकि इसके बीच में यानी कि विपक्ष के तर्कों में ज़्यादा हम लोग गहराई से नहीं जाएंगे, कुछ स्टेटमेंट है जिसके बारे में हम लोग को जानना जरूरी है। उसके बाद देखा जाए तो अन्य राज्यों में समान डाटाबेस, यानी कि इसी तरह का समान डाटाबेस तैयार किया गया है, ठीक है। वो कौन कौन से राज्य हैं जो जहां पर परिवार पहचान पत्र की बात कही गई है या पहले से लागू है या लाने वाले हैं, इन सब राज्यों को भी हम लोग चर्चा करेंगे। और इस तरह से देखा जाए तो आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे पहला है कि जम्मू कश्मीर एक परिवार पहचान पत्र, ठीक है, यह परिवार पहचान पत्र यहाँ चर्चा करना है, ये क्या है इसके बारे में देखा जाए तो भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर में परिवार पहचान पत्र लाने का फैसला किया है, ठीक है। जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और इस केंद्र शासित प्रदेश में भारत सरकार की जिम्मेदारी हो जाती है, ठीक है, कि वहाँ पर नागरिकों को सामाजिक सुविधाओं यानी कि सामाजिक योजनाओं का लाभ पहुँचाने के लिए, ठीक है, एक कारगर ढंग से वहाँ पर पेश करें। तो देखा जाए तो इसी सिलसिले में यानी कि कटरा, कटरा में हुए, कटरा कहाँ, जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के कटरा में हुए राष्ट्रीय ई सुशासन सम्मेलन के दौरान, ठीक, दो व्यक्ति यहाँ पर आते हैं इस सम्मेलन के दौरान, Manoj Sinha यानी कि जम्मू कश्मीर के क्या है, उपराज्यपाल हैं, मनोहर लाल खट्टर ये कौन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। और दोनों के बीच क्या होती है, आपसी सहमति पर एक समझौता होता है, ठीक है, कि यानी कि जम्मू कश्मीर में परिवार पहचान पत्र किस प्रकार लाया जाए, इससे क्या फायदे हो सकते हैं वहाँ के निवासियों का, ठीक है। और जिस तरह से डुप्लीकेट राशन बनाकर वहाँ पर एक जम्मू कश्मीर में डुप्लीकेट राशन बनाकर या आधार कार्ड बनाकर जो डुप्ली क्या कहते हैं गलत तरीके से वहाँ पर सामाजिक योजनाओं का जो लाभ ले रहे हैं, ठीक है, उनको कैसे यहाँ से छटनी किया जाए और वंचित परिवारों को मुख्य धारा में कैसे लाया जाए, ठीक है, तो इसी पर इस पर चर्चा हुआ है। और यहाँ पर दो मेन यहाँ पर व्यक्ति हैं चर्चा करने वाले, कौन, Manoj Sinha और मनोहर लाल खट्टर, ठीक।
आगे है परिवार पहचान पत्र क्या है, ठीक है। यह जो परिवार पहचान पत्र जम्मू कश्मीर में बनाई जा रही है, इस पर हम लोग विचार करेंगे कि परिवार पहचान पत्र में प्रत्येक परिवार, ठीक है, प्रत्येक परिवार के लिए आठ अक्षरों एवं अंकों, जिसको हम लोग अल्फा न्यूमेरिक कहते हैं, ठीक है, अल्फा न्यूमेरिक यानी कि अक्षरों और अंकों का एक विशेष कोड होगा, ठीक है। आप जानते हैं कि पहचान पत्र जब बनाए जा रहे हैं, यानी कि परिवार पहचान पत्र, इनकी पहचान पत्र नहीं कहेंगे, इसको सही शब्द होगा कि यानी कि परिवार पहचान पत्र जम्मू कश्मीर में बन रही है, ठीक है। वो उसका कोड क्या होगा, एक विशेष कोड होगा और उस कोड में क्या होंगे कि कुछ अक्षर होंगे और कुछ क्या होंगे, यानी कि कुछ अंक भी होंगे, ठीक है, जिसको हम लोग अल्फा न्यूमेरिक कोड कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह के पहचान पत्र यहाँ पर बनाए जाएंगे, जिसमें जैसे मान लेते हैं कि जैसे इस पहचान पत्र में दो, चार और फिर से मान लेते हैं कि ए डी सी, यानी कि इस तरह से करके कितने, यानी कि आठ यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर लेटर और यहाँ पर क्या डिजिट का प्रयोग किया जाएगा सब मिलाकर, और इस तरह से यहाँ पर पहचान पत्र इसके बनाए जाएंगे, ठीक है। इस तरह के पहचान पत्र देखिए तो आप देख सकते हैं कि जैसे मान लेते हैं कि पैन कार्ड है, पैन कार्ड में भी क्या कैसा कोड रखा गया है, अल्फा न्यूमेरिक ही रखा गया, उसमें भी अंक और क्या क्या कहते हैं लेटर का भी वहाँ पर समायोजन है। फिर उसके बाद देखा जाए तो वोटर कार्ड में भी देखा जाए तो अल्फा न्यूमेरिक कोड उसमें भी है, ठीक है। तो इस तरह के कोड वहाँ पर जो है यानी कि पैन कार्ड में और वोटर कार्ड में भी देखा जाए तो वहाँ पर दस से यानी कि वहाँ पर अल्फा न्यूमेरिक कोड है, दस से अक्षर और क्या कहते हैं अंकों का समूह है, लेकिन इसमें क्या होगा आठ अक्षर और अंकों का समूह होगा, ठीक है, जिसको अल्फा न्यूमेरिक कोड कहेंगे और इसमें शामिल किया जा रहा है, ठीक है। दूसरी बात है कि यह परिवार के मुखिया, प्रत्येक परिवार के कौन, मुखिया के नाम पर होगा, ठीक है, यानी कि जो पहचान पत्र बनाया जा रहा है परिवार पहचान पत्र, वह परिवार के मुखिया के नाम पर होगा। और इसमें परिवार के प्रत्येक, कितने परिवार के प्रत्येक सदस्यों की संख्या, ठीक है, पहला क्या होगा संख्या, नाम, उनकी उम्र, उनकी शैक्षणिक योग्यता, यानी कि कितने तक पढ़े लिखे हैं, कितने पढ़े लिखे हैं, कितने नहीं पढ़े लिखे हैं, पढ़े लिखे हैं तो फिर उनके रोजगार की व्यवस्था, ठीक है, यानी कि कितने रोजगार प्राप्त भी हैं और कितने बेरोजगार भी हैं, इसकी भी वहाँ पर जांच पड़ताल की जाएगी। और उसके बाद उनके अचल संपत्ति, अचल संपत्ति के अर्थात द्वारा उनके क्या होगा आर्थिक स्थिति का आकलन होगा, यानी कि ये सच में क्या, यानी कि भारत सरकार की सामाजिक योजनाओं के यह पात्र हैं कि नहीं है, इसके बारे में चर्चा की जाएगी, ठीक है। तो और अन्य भी आवश्यक चीज़ों की यहाँ पर इत्यादि का पूरा यहाँ पर ब्यौरा दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि इस पहचान पत्र में, पारिवारिक पहचान पत्र में क्या क्या दिया जाएगा, यानी कि प्रत्येक परिवार के सदस्यों की क्या संख्या होगा, नाम होगा, उम्र होगा, शैक्षणिक योग्यता होगा, रोजगार प्राप्त कितने व्यक्ति हैं या बेरोजगार प्राप्त कितने हैं, या अचल संपत्ति उनकी क्या है, सबकी मिलाकर और अन्य आवश्यक दस्तावेजों की यहाँ पर जांच पड़ताल होगी, इनका सबका पूरा ब्यौरा दिया जाएगा। आगे के वीडियो में है, आगे के टॉपिक में है, यह परिवार के मुखिया के आधार कार्ड, ठीक है। यह परिवार के मुखिया के आधार कार्ड और बैंक खातों से भी जुड़ा रहेगा, ठीक है। यानी कि परिवार पहचान पत्र बनाने के अलावे जो परिवार का जो हेड है यानी कि मुखिया जो है उसका जो एक अपना जो बैंक खाता है, ठीक है, उसके साथ भी ये जुड़ा रहेगा और उसके अलावा उसकी जो आधार कार्ड है, ठीक है, तो उसको भी उसके साथ जुड़ा जाएगा, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि इसमें आधार कार्ड के विपरीत देखा जाए तो यह पहचान पत्र जब परिवार पहचान पत्र, इसमें आधार कार्ड के विपरीत परिवार के सभी सदस्यों का पहचान, ठीक है, एक साथ रहेगा। आप जानते हैं कि आधार कार्ड भी क्या है, एक पहचान पत्र है, यानी कि उसमें क्या होता है कि व्यक्तियों की किसी भी एक व्यक्ति विशेष की एक क्या होता है पार्टिकुलर उनकी एक पहचान होती है, ठीक है, और जिसके द्वारा एक ही व्यक्ति की पहचान उसमें समावेहित होती है। लेकिन इसमें देखा जाए तो परिवार पहचान पत्र में क्या है कि उसमें एक व्यक्ति की नहीं, यानी कि उस परिवार के सभी सदस्यों, मुखिया से लेकर छोटे बच्चे तक की सबकी सदस्यता उसमें क्या होगी, अनिवार्य होगी और सबका मिला जुला रूप ही वहां पर एक पहचान पत्र होगा, ठीक है। तो इस तरह से देखा जाए तो इसमें ये है, ठीक है। यह पहचान पत्र सरकार के द्वारा परिवार की सहमति से ही बनाया जाएगा, ठीक है। और जब भी ये पहचान पत्र बनेगा तो परिवार की सहमति अनिवार्य है, क्योंकि उनके घर के हर एक सदस्य की, ठीक है, कितने वहाँ लेडी हैं, कितने वहाँ पर जेंट्स हैं, उनके बच्चे के यहाँ कितने हैं, क्या करते हैं, ठीक है, इस सारा चीज़ का ब्यौरा वहाँ पर देना है। तो कोई भी परिवार जब इतनी बड़ी डाटा का अपना ब्यौरा देने जा रहा है, ठीक है, तो उसकी सहमति भी वहाँ पर जरूरी है, ठीक है। अगर सहमत है तो ऐसे परिवार का, उस परिवार का पहचान पत्र बनेगा। अगर वो सहमत नहीं है तो फिर भी भारत सरकार की तरफ से, यानी कि उनके सरकारी अधिकारियों के द्वारा किसी तरह की वहाँ पर जोर जबरदस्ती नहीं है कि आपको बनवाना ही होगा। अगर कोई परिवार अगर ऐसे पहचान पत्र बनवाने के लिए या इस तरह का डाटा अपने परिवार का देने के लिए वो मतलब कि असहज महसूस करता है, ठीक है, तो उसकी सहमति अगर नहीं होती है तो उसके लिए ये पहचान पत्र नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि उनकी सहमति अनिवार्य है। अगर उनकी इस सहमति के असहमति से परिवार का पहचान पत्र नहीं बनता है तो सरकारी योजनाओं का लाभ उठाने में उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये बहुत एक अच्छा पहल होगा कि अगर उनकी सहमति हो जाती है और ये पहचान पत्र बन जाता है तो ये पहचान पत्र के अलावा किसी भी दस्तावेज की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसके लिए, यानी कि वहाँ की सामाजिक योजनाओं को लाभ प्राप्त करने के लिए, ठीक है। तो आगे है परिवार पहचान पत्र से लाभ क्या होगा, ठीक है, इससे क्या लाभ है, इस परिवार की आर्थिक स्थिति, ठीक है, पहले क्या होगा कि आर्थिक स्थिति का आकलन होगा, ठीक, आकलन होगा, यानी कहने का मतलब है कि उससे परिवार की जो आर्थिक स्थिति है, कितने रोजगार है, कितने बेरोजगार हैं, ठीक है, कितने शिक्षित युवा है, ये सारा चीज़ का जब ब्यौरा आएगा तो उस परिवार की कहीं ना कहीं आर्थिक स्थिति का भी आकलन हो जाएगा। जब परिवार की आर्थिक स्थिति का आकलन होगा तो ये भी तय हो जाएगा कि क्या वह परिवार क्या आवश्यक रूप से या अनिवार्य रूप से, यानी कि इस भारत की सरकारी योजनाओं का लाभ प्राप्त करने वाला हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है, यानी कि क्या इसका ब्यौरा होगा, ठीक है, ये सारा चीज़ यहाँ पर दिया जाएगा। क्योंकि आप जानते हैं कि इससे डुप्लीकेट राशन, यानी कि जम्मू कश्मीर एरिया या और भी सारे एरिया देखा जाए भारत सरकार के, ठीक है, यानी कि हर एक राज्य में भी देखा जाए तो राशन कार्ड जो होते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं उसका डुप्लीकेट राशन कार्ड बनवा लेते हैं, या आधार कार्ड में भी क्या करते हैं कुछ डाटा का हेराफेरी कर लेते हैं, वो भी डुप्लीकेट हो जाता है। और इस तरह से जिनको यानी कि सरकार की यानी योजनाओं का यानी कि सामाजिक योजनाओं का लाभ नहीं मिलना चाहिए, वो डुप्लीकेट ऐसे कागजातों को बनवा कर क्या करते हैं वहाँ की सरकार की सरकारी योजनाओं का लाभ वहाँ प्राप्त करते रहते हैं। और जिसको मिलना चाहिए और उसका उसको इस तरह का लाभ नहीं मिल पाता है, जो सरकार के मतलब कि क्या कहते हैं यानी कि मुख्य धारा से यानी कि समाज की सामाजिक योजनाओं के मुख्य धारा से क्या होता है कट जाता है और उसके अंदर क्या काफ़ी एक असंतोष की भावना पनपने लगती है। तो इस तरह का ध्यान यानी कि समस्या का समाधान करने के लिए इस तरह का यानी कि जैसे डुप्लीकेट राशन हो गया, ठीक है, एवं आधार कार्ड, आधार कार्ड भी क्या होना चाहिए डुप्लीकेट, अगर ऐसा होता है, ठीक है, तो इसका क्या होगा जांच पड़ताल होगा, जांच पड़ताल होगा, उसकी पहचान संभव हो जाएगी, ठीक है, और इनको इससे बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद है कि इससे केंद्र सरकार की जन कल्याण योजनाओं से वंचित परिवार, जो बहुत समय से वंचित परिवार है जिनको मिलना चाहिए था, वो क्या होंगे, लाभान्वित होंगे। कब? जब उनके आर्थिक स्थिति का आकलन होगा, ठीक है, तब उनको क्या होगा, अगर वो सच में इसके पात्र हैं, सरकारी योजनाओं के लाभ का पात्र हैं, लाभार्थी हैं, तो उनको क्या होगा, उस वंचित परिवार को यानी कि इससे लाभान्वित होंगे। सरकारी योजनाओं के लाभ हेतु किसी अन्य दस्तावेज की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, यानी कि इसमें एक ये भी लाभ आ गया कि किसी भी तरह की सरकारी योजना को प्राप्त करने के लिए उनको बस परिवार का पहचान पत्र लेकर जाना होगा, बाकी किसी भी तरह का आधार कार्ड हो गया या वोटर कार्ड हो गया या राशन कार्ड हो गया, इस तरह का किसी भी तरह का दूसरा कार्ड वहाँ पर ले जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो यह बहुत ही मतलब कि कारगर कहा जाएगा, बहुत ही एक सटीक एक योजना कही जाएगी, यानी कि इसकी प्लानिंग। और उस अगले वीडियो में है, सॉरी अगले फैक्ट में है कि योजना विशेष कि मान लेते हैं कि योजना विशेष के तहत किसी योजना विशेष के तहत मिलने वाली वित्तीय मदद, अगर किसी योजना सॉरी अगर किसी योजना वित्तीय विशेष के तहत मिलने वाली वित्तीय मदद है, ठीक है, तो से संबंधित परिवार के सीधे बैंक खाते में जाएंगे, ठीक है, यानी कि इसमें बिचौलियों की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि अगर कोई परिवार लोन लेना चाहता है, ठीक है, तो उस तरह का लोन जो होगा, ठीक है, किसी भी तरह का अगर सरकारी लोन होता है तो उसमें जैसे आप देखते होंगे कि आप पे आजकल के लोन जब लिया जाता है सरकारी योजनाओं के तहत किसी तरह का लोन, तो उसमें बिचौलिए इतने हो जाते हैं कि उनको मतलब कि समय पर, एक तो समय पर मिलता नहीं है, काफ़ी वहाँ पर समय की बर्बादी होती है, बार बार दौड़िए, लाइन में खड़ा रहिए, ये सारी बहुत सारी परेशानियाँ यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। तो ऐसी योजनाओं अगर बन जाते हैं परिवार पहचान पत्र, तो उसमें क्या होगा, बिचौलियों की समाप्ति हो जाएगी, यानी कि किसी तरह के बिचौलिए नहीं आएंगे। सरकार डायरेक्ट क्या करेंगी, उनके बैंक खाते में ऐसे वित्तीय मदद अगर देना चाहती है तो ये दे सकती है, ठीक है, इसमें बिचौलिए की कोई जरूरत नहीं है। कतार में खड़े होने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, जो नहीं पड़ेगी, और इस तरह से योजनाओं का लाभ उठाया जा सकता है आसान तरीके से। जन कल्याणकारी योजनाएं पात्र लाभार्थियों तक त्वरित और पारदर्शी पहुंच सुनिश्चित हो पाएगी, ठीक है। इस तरह का त्वरित और सुनिश्चित यानी कि जल्दी से पहुंचेगा और पारदर्शी भी रहेगा, ठीक है। इसकी भी यहाँ पर ये व्यवस्था है। डाटाबेस, जैसे मान लेते हैं कि परिवार पहचान पत्र में किसी तरह का डाटाबेस है, जैसे मान लेते हैं कि वहाँ उस परिवार पहचान पत्र के डाटाबेस में जैसे जन्म हो गया, विवाह हो गया, मृत्यु हो गया, ठीक है, ये तीन चीज जो है, ठीक है, यह क्या होगा, हमेशा समय समय पर अप टू डेट होते रहेगा। जैसे मान लेते हैं कि उस परिवार की कोई महिला है और इनकी शादी हो जाती है, ठीक है, और शादी होने के बाद तब क्या होगा, उसके नाम को यानी कि उसके माता पिता के परिवार वाले के नाम को क्या होगा, वहां से कटवा कर उसके ससुराल वाले ससुराल वाले परिवार को के साथ जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका क्या होगा, अप टू डेट यहाँ पर किया जाएगा। फिर अगर किसी परिवार की मृत्यु होती है, ठीक है, तो उस परिवार को इस परिवार पहचान पत्र से क्या किया जाएगा, अलग किया जाएगा। या किसी नए व्यक्ति का वहाँ पर आगमन होता है, जिस किसी का जन्म होता है उस परिवार में, ठीक है, तो क्या होगा, इसका यहाँ पर इस व्यक्ति का नाम भी जुड़ेगा, यानी उस बच्चे का नाम भी जुड़ेगा। तो यह क्या होगा कि ये स्वचालित होगा, ठीक है, अप टू डेट अपने आप होते रहेंगे, ठीक है। इसके लिए अपडेट करने के लिए आपको किसी नज़दीकी सरकारी अधिकारी के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, यह अपने आप अप टू डेट होते रहेगा, इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे के टॉपिक में है कि इससे जम्मू कश्मीर के लगभग 25 लाख, कितने, 25 लाख परिवार क्या होंगे, लाभान्वित होंगे, ठीक। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, क्या लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी कि पीडीएस जो हम लोग जानते हैं कि माध्यम से, जैसे सब्सिडी वाले राशन, ठीक, मुफ्त चिकित्सा उपचार, और तीसरा है वृद्धावस्था यानी कि विधवा परिवार, पारिवारिक पेंशन, ठीक है, ये सारी चीज जो होगा, उग्रवाद से पीड़ित व्यक्तियों को सहायता, ठीक है, छात्रवृत्ति, ये सारी चीज जो है ये सभी को क्या होगा, परिवार पहचान पत्र से जोड़ा जाएगा, ठीक है, और काफी वहां पर इस तरह का मतलब कि लाभ दिया जाएगा, ठीक है। आगे के टॉपिक में है कि इसके खिलाफ में तर्क, ठीक है, ऐसे परिवार पहचान पत्र जो जम्मू कश्मीर में लाया जा रहा है, ठीक है, आप जानते हैं कि वह एक केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल यहाँ पर इशू भी हो जा रहे हैं कि जैसे मान लेते हैं कि ऐसे लोगों का कहना है, ठीक है, नाम तो यहाँ पर बताना ठीक नहीं होगा, लेकिन फिर भी कुछ स्टेटमेंट हैं, ठीक है, जो सब यानी कि क्या कहते हैं अलग अलग वहाँ के दलों के द्वारा जहाँ पर ये स्टेटमेंट दी गई है, किसी व्यक्ति के द्वारा दी गई है, पार्टियों के द्वारा दी गई है, तो उसमें जैसे है कि कोई इसे कश्मीरियों पर नज़र रखने के लिए निगरानी उपकरण के रूप में वर्णन किया है। कह रहा है कोई व्यक्ति कि यह जो एक ऐसा परिवार पहचान पत्र लाया जा रहा है कि वहाँ के परिवारों के बीच क्या कर किया जा रहा है, निगरानी, भारत सरकार निगरानी रखना चाहती है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि जम्मू कश्मीर क्या है, एक संवेदनशील एरिया है, एक क्षेत्र है और वहाँ के परिवार की निगरानी करना भारत सरकार की जिम्मेदारी बन जाती है, तो इसीलिए लाया जा रहा है, ठीक है, ये किसी का एक कथन है, ठीक। दूसरा बात यहाँ पर आ रहा है कि कोई कहता है कि यह जम्मू कश्मीर के लोगों पर विश्वास की कमी के रूप में दावा करता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि पहले से भी आधार कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, ये सारे चीज बनाए गए हैं, ठीक है, लेकिन यह परिवार पहचान पत्र जो लाया जा रहा है तो परिवार पहचान पत्र के द्वारा वहाँ के निवासियों पर यानी कि एक तरह का विश्वास की कमी है तभी ये लाया जा रहा है, तो ऐसे लोगों का यहाँ पर बयान किया जा रहा है। दूसरी बात है कि कोई इसे समय एवं संसाधनों की बर्बादी कह रहा है, ठीक है, यह क्या है, समय और संसाधनों की बर्बादी है। कोई इसे कश्मीरियों के निजी जिंदगी में, ठीक है, कश्मीरियों के निजी जिंदगी में दखल देने का रूप दे रही, रूप दिया है, ठीक है। तो इस तरह से अलग-अलग तरीके से बयानबाजी हो रही है, आप देख रहे हैं। लेकिन इसमें एक बात है कि जैसे हाल ही में चीनी संस्थानों द्वारा साइबर हमले, क्या चीनी संस्थानों द्वारा भारत में किए गए साइबर हमले एम्स के सर्वर पर रैंसमवेयर, रैंसमवेयर हमलों का हवाला, हवाला देते हुए कहा गया है कि ऐसे में लोगों की निजी जानकारी की सुरक्षा एक बड़ी चुनौती बन जाती है। यानी कहने का मतलब है कि वहाँ के परिवार की एक हर एक सदस्यों की एक डाटाबेस जो दिया जा रहा है और जिस तरह के एक संवेदनशील एक मुद्दा हो जाती है, ठीक है, तो ऐसे हमलों को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो यानी कि बहुत बड़ी एक उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हो जा रही है, ठीक है। तो ऐसी सुरक्षा की जिम्मेदारी के लिए भारत सरकार तो ऐसे ही नहीं कर रहा होगा, ठीक है। तो इसके लिए बहुत सारी जिम्मेदारियाँ वहाँ पर उसके ऊपर है, ठीक है, और बहुत यहाँ सटीक वहाँ मतलब कि इसके सुरक्षा के लिए बहुत सारे उपाय किए गए होंगे, ठीक है। तो ये सारी व्यवस्था यहाँ पर समाधान के लिए किए गए होंगे, तभी ये बनाया जा रहा है। और आगे की बात है कि जैसे डाटा की चोरी नहीं होगी, कुछ लोगों का बयानबाजी है कि इसमें डाटा की चोरी नहीं होगी, इसकी क्या गारंटी है। कुछ लोगों का कहना है कि अगर भारत सरकार कहती है कि पुराने जो आधार कार्ड बनाए गए हैं या राशन कार्ड बनाए गए हैं उसमें डाटा की चोरी हो गई है, डाटा हेरफेर की गई है, तो इसकी क्या गारंटी है कि इस परिवार पहचान पत्र में भी डाटा की कोई मतलब चोरी नहीं होगी, ठीक है। तो यह तो डिपेंड करता है वहाँ के अधिकारियों जो यानी कि बनवा रहे हैं, बना रहे हैं, और वहाँ के लोगों के यानी कि जनता के ऊपर, उनकी जागरूकता के ऊपर डिपेंड करती है कि इसमें डाटा चोरी हो रही है कि नहीं हो रही है। इसके लिए ये अलग मुद्दा है। आगे के टॉपिक में है कि अन्य राज्यों में समान परिवार डाटाबेस, यानी कि यह जो परिवार पहचान पत्र बनाए जा रहे हैं तो यह सिर्फ पहला इशू नहीं है कि जम्मू कश्मीर नहीं बनाया जा रहा है, इसके पहले भी हमारे भारत सरकार के कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर यह परिवार पहचान पत्र बनाए गए हैं, ठीक है, और बहुत समय से चले आ रहे हैं और कोई राज्य यहाँ पर लागू करने के तत्पर लागू करने के लिए तत्पर भी हो रहे हैं। जैसे अगर इसमें कहा जाए तो कुछ जैसे राज्य हैं, हरियाणा पहला राज्य, जैसे हरियाणा पहला राज्य है जिसमें परिवार पहचान पत्र बनाकर, ठीक है, तेरह लाख परिवारों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिया है। कितना? तेरह लाख परिवारों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिया है। कौन सा राज्य है? तो यह हमारा हरियाणा राज्य है। भारत सरकार का हरियाणा राज्य में ऐसे पहले से लोगों को इस तरह का लाभ दिया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ कितने लोगों का? तो तेरह लाख परिवारों को परिवारों को तेरह लाख परिवारों को दिया गया है, ठीक है। राजस्थान में भी इस तरह का देखा जाए तो वहां पर तो नाम अलग इसका आता है, जैसे जन आधार योजना। जन आधार योजना भी क्या है, यानी कि देखा जाए तो परिवार पहचान पत्र के ही समान यहाँ पर भी जन आधार योजना वहां पर शुरू की गई है। और इस जन आधार योजना के तहत लोगों को सभी प्रकार की नकदी, ठीक है, एवं गैर नकदी सरकारी योजनाओं की लाभ दी जा रही है, ठीक है। ये भी क्या है, समान परिवार डाटाबेस के आधार पर है। पंजाब, अगला है पंजाब 2021 में पात्र परिवारों को प्रत्यक्ष हस्तांतरण हेतु ऐसी प्रणाली शुरू की जा रही, शुरू की है, ठीक है। तो ये सारी यहाँ पर ब्यौरा जो दिया जा रहा है, ये सारा चीज यहाँ पर दिया जा रहा है। इसके अलावा जो है हाल ही में उत्तर प्रदेश, कौन सा उत्तर प्रदेश सरकार ने इसी तरह के उद्देश्यों को, उद्देश्यों के लिए यूपी परिवार कल्याण कार्ड, ठीक है, कौन सा यूपी परिवार कल्याण कार्ड लाने, लॉन्च करने का निर्णय लिया है, ठीक है। यानी कि ये भी क्या होगा, एक परिवार पहचान पत्र के समान ही है। इसमें भी क्या होगा, परिवारों की यानी कि सभी तरह उसमें मेंबर जितने होंगे, सदस्य होंगे, उनकी सारा वहाँ पर डाटाबेस वहाँ पर दिया जाएगा, ये सारा डाटा दिया जाएगा। और इस तरह का यूपी सरकार भी इसको लाने के लिए तत्पर है। नोट, जम्मू कश्मीर में इस तरह का समान डाटाबेस लागू होता है, ठीक है, तो यह केंद्र केंद्र शासित प्रदेशों में पहला राज्य होगा, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश में पहला राज्य होगा। यानी कि जम्मू कश्मीर ऐसा एक केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर परिवार पहचान पत्र लाने की मतलब कि मंशा जताई जा रही है, ठीक है, और आने वाले समय में यहाँ पर जल्दी ही लागू होगा। अगर लागू हो जाता है, ठीक है, तो ये काफ़ी और भी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। और इस तरह से देखा जाए तो यहाँ से काफ़ी यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम के भविष्य से। जैसे अगर UPSC के GS पेपर टू में देखा जाए तो इससे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन में ऐसे भी आ सकते देखा जाए तो जैसे कहा जा सकता है कि यानी कि भारत सरकार की सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए, ठीक है, परिवार पहचान पत्र कहां तक मददगार होगा, ठीक है, इसमें ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। या किसी तरह के State PCS का सेकंड पेपर होता है, ठीक है, तो उसमें भी इस तरह का, ठीक है, योजनाओं के बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो यहाँ से आप मदद ले सकते हैं। उसके अलावा देखा जाए तो प्रीलिम्स के एग्जाम में भी, यानी कि प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, सबसे पहले वो कौन सा राज्य है जहां पर परिवार पहचान पत्र लाया गया है, या वह केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, ठीक है, जहां पर केंद्र परिवार पहचान पत्र लाने की योजनाएं की जा रही है, अगर वहां लागू हो जाता है तो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश होगा जहां पर परिवार पहचान पत्र लाया गया है, ठीक है। तो इस तरह से प्रीलिम्स और मेंस के लिए यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं। उसके अलावा देखा जाए तो निबंध, यानी कि निबंध भी क्या एक सेशन है हमारे एग्जाम का, और इसमें देखा जाए तो UPSC के अलावे BPSC में भी निबंध का पेपर यहाँ पर किया गया है। और इस निबंध में अगर भारतीय सामाजिक योजनाओं से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है, ठीक है, निबंध में चर्चा करने के लिए, ठीक है, तो उसमें उस निबंध का आंसर राइटिंग में इसका एक के पार्ट, उसका एक पार्ट बन सकता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस तरह का वीडियो, ठीक है, और भी आपको देखने के लिए ऐसे वीडियो को तो हमारे चैनल को जो है, ठीक है, डाउनलोड करिए, यानी कि W W dot Competology dot com को आप ऐप, इस ऐप को लोड करिए, इसको सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, ठीक है, बेल आइकन बटन को भी दबाइए, ठीक, थैंक यू.